Hey guys, कैसे हैं आप लोग? गुड मॉर्निंग, आपका मोस्ट welcome है सेशन में। My name is Abhijit Mishra, I am your G educator, और आज हम बात करेंगे अपने 21st October current affairs की। I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और नहा धो के हमारा current affairs एंजॉय करेंगे। तो शुरू करते हैं गाइस अपना सेशन और स्टार्टिंग करते हैं आपके लिए। अ, अगर गाइस आपको मुझसे कोई पर्सनल कॉन्टैक्ट करना है तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टा आईडी मेरी ये रही यहाँ पर, आप मुझे मेरे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, तो इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। जो भी मैंने आपको बताई है ये मेरी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है। और लक्ष्य Current Affairs का लाइव बैच शुरू हो चुका Current Affairs का, Current Affairs का, और ये 12 बजे दिन में शुरू हो गया। तो ये क्लासेस, दो क्लासेस हो चुकी हैं और इस क्लास को आप फॉलो कर सकते हैं। 499 का प्राइस है और ये e store dot I B S guide dot com पे आपको ये मिल जाएगी, ये, ये क्लास मिल जाएगी, ठीक है। अभी भी 50% डिस्काउंट चल रहा है गाइस, तो नासा कोड लगाने पर आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा। अगर आपको banking financial अवेयरनेस पढ़ना है तो ये आपके पास ये एक कोर्स और है जिसकी फीस भी 499 है और इसमें पूरी banking financial अवेयरनेस आपको पढ़ाई जाएगी। और same e store dot I B P S guide dot com पे जाइए और वहां पर आपको ये क्लासेस मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आपको Current Affairs और बैंकिंग तीनों पढ़नी है तो तीनों के लिए हमारे पास लक्ष्य का ये बैच है <clears throat> और इसकी फीस 699 है, लेकिन नासा कोड पर अभी भी आपको 50% डिस्काउंट मिल रहा है। Good morning guys, good morning, कैसे हैं आप लोग? तो आज का जो मेरा स्केड्यूल है वो 6:30 बजे सुबह का है Current Affairs का, 8 बजे Railway का और 11 बजे मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQs और बैंकिंग अवेयरनेस, ये हमारे सेशन होने वाले हैं। रात की क्लास का अभी स्केड्यूल बना नहीं है, अ, देखते हैं क्या पॉइंट हम करा सकते हैं, आपको बता देंगे पहले। चलिए, तो आज हम क्या पढ़ने वाले गाइस, क्या न्यूज हमारे पास है। आज हम बात करेंगे अपॉइंटमेंट और रिजाइन की, बैंकिंग इंश्योरेंस एंड फाइनेंस की, national news, state level news, committee and panels, award and honour, science and technology, defence की न्यूज है, एक्स्ट्रा हाईलाइट हमारे पास है और MCQs फॉर रिवीजन। कल की जो न्यूज हमारी थी उसके रिवीजन की हम बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं अपने सेशन की और स्टार्टिंग करते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ। तो यहां पर हमारा मोटिवेशनल कोट है, no matter what happens, no matter how far you seem to be away from where you want to be, never stop believing that you will somehow make it. तो कहने का मतलब क्या है, जैसे गाइस अगर हम देखा जाए तो अभी कल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अचानक से रिजल्ट आ गया और अचानक से आपको 10 दिन दिए गए केवल तैयारी करने के लिए मेंस की। तो ये सब जो चीजें हैं ना, ये सब लाइफ में आती रहती हैं, आपको अचानक परिवर्तन के लिए तैयार रहना पड़ता है और परिवर्तन के साथ अगर आप चेंज नहीं होते हैं तो आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सर्वाइवल ऑफ the fittest ऐसे ही नहीं कहा गया। तो बिल्कुल भी मत सोचिए आपकी क्या करना है, कैसे क्या करना है, कैसे करना है। आपको यह सोचना है कि आपको करना ही करना है, आपको करना है और इसके अलावा कोई ऑप्शन आपके पास नहीं है। तो अपने ऊपर बिलीव करिए, अपनी शक्तियों को समेटिए, यहां वहां जो फालतू के व्यर्थ टाइम है उसे आप हटाइए, खत्म करिए और बिल्कुल फोकस होकर अपने गोल की तरफ लगिए, क्योंकि आपको ये करना ही करना है। तो अपने ऊपर बिलीव होना सबसे जरूरी है इस समय, क्योंकि एग्जाम में आपको आप ही को एग्जाम देना है, कोई और आपकी जगह पे एग्जाम नहीं देगा, है ना।
ठीक है, चलिए। हाँ, तो कहने का मतलब क्या, कहने का मतलब जो मैंने आपको इंफॉर्मेशन दी है कि दोस्तों करना आपको ही है और अपने ऊपर आप बिलीव करेंगे तभी आप कर पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन और स्टार्टिंग करते हैं अपॉइंटमेंट और रिजाइन से। और यहां पर हम बात कर लेंगे पार्ले एग्रो। पार्ले एग्रो ने एक नया ब्रांड शुरू किया है बीफिज। बीफिज बेसिकली एक एप्पल जूस है और इसके लिए इसने पार्ले एग्रो ने प्रियंका चोपड़ा को और जूनियर एनटीआर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। प्रियंका चोपड़ा आप लोग जानते ही हैं और अगर आप साउथ की मूवीज देखते हैं तो जूनियर एनटीआर को आप जरूर जानते होंगे, बढ़िया एक्टर है, बढ़िया मूवी बनाते हैं। तो जूनियर एनटीआर और प्रियंका चोपड़ा बनी है ब्रांड, बने हैं ब्रांड एम्बेसडर पार्ले एग्रो के बीफिज के। आइए बात करते हैं इसके बारे में क्या पॉइंट है, ठीक है। तो पार्ले एग्रो ने लॉन्च किया अपना नया ब्रांड बीफिज। बीफिज क्या है, एक बेसिकली ये एप्पल जूस है बेसिकली, और इसने प्रियंका चोपड़ा को और जूनियर एनटीआर को अपना क्या बनाया है, ब्रांड एम्बेसडर बनाया। Junior NTR, Priyanka Chopra, apple juice है ये, क्या नाम बीफिज नाम इसका, और पार्ले एग्रो ने शुरू किया इसको, ठीक है। तो आपके सामने एक पॉइंट यहां पर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अबाउट पार्ले एग्रो। तो पार्ले एग्रो के सीईओ हैं मिस्टर, यहां पे नाम इनका लिखा हुआ है, देख लीजिए, सचाउना चौहान। तो ये इनके सीईओ हैं और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और अगर आगे हम बात करें तो यहां पर दूसरी न्यूज भी हमारे पास एम्बेसडर की आ रही है। LG sign Lewis Hamilton as the ambassador of the LG Signature. तो एलजी ने Lewis Hamilton, Formula One car race driver, इनको एलजी सिग्नेचर के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। एलजी सिग्नेचर, एलजी एक साउथ कोरिया की कंपनी है और एलजी सिग्नेचर का मतलब क्या है दिखाता हूं मैं। तो LG Electronics has named Lewis Hamilton a global ambassador for its home solution brand LG Signature. Home solution brand LG Signature का मतलब कि यहां पर काफी सारे डिवाइसेस इंटरनेट से कनेक्ट रहेंगे और आपका पूरा घर इंटरनेट ऑफ थिंग्स पर चलेगा, चाहे टीवी हो चाहे लाइट हो, आपको ये सारे एलजी के पूरे ब्रांड होंगे। तो एक नया वेरिएंट है एलजी सिग्नेचर। तो एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने एलजी सिग्नेचर के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया लुइस हैमिल्टन को। तो एक पॉइंट आपके सामने ये है हमारी, ठीक है। अबाउट एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स, इसके चेयरमैन है मिस्टर वांग मोको, वांग मोको, ठीक, और वाइस चेयरमैन है जो सियोंग जिन और इसका हेडक्वार्टर है साउथ कोरिया में, ठीक। तो एलजी की बात करें, एलजी कंपनी के चेयरमैन वांग मोको हैं और साउथ कोरिया की एक कंपनी है प्रॉपर। तो एक पॉइंट हमने आपको ये बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां पर complete list of the brand ambassador की बात कर लेते हैं। वेदांतु ने अपना ब्रांड एम्बेसडर आमिर खान को बनाया है, है ना। सीएट ने भी अपना ब्रांड एम्बेसडर आमिर खान को बनाया था, सीएट शायद आगे होगा अभी, लेकिन हम यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। Kerala startup entry, entry application, entry, तो एंट्री ने रॉबिन उथप्पा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। मिंत्रा की बात करें, मिंत्रा ने दिशा पटानी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। बंगाल पीयरलेस की बात करें तो सौरभ गांगुली को इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया और हुडले ने अजिंक्य रहाणे को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो ये पॉइंट मैं आपको कई बार पढ़ा चुका हूं, ब्रांड एम्बेसडर रिवीजन के लिए बहुत जरूरी है आपके, ठीक है।
चलिए आगे बढ़े। उबोन ने राणा दुर्गावती को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, अमिताभ बच्चन ने सेलो ग्रुप ने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, सोनू सूद को एसर इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, नाइन स्टैक ने सुरेश रैना को और राजस्थान रॉयल्स ने शेन वॉर्न को अपना ब्रांड एम्बेसडर एंड मेंटोर बनाया है। ठीक है, Myntra Kiara Advani, Bajaj Allianz life insurance Ayushmann Khurrana, great learning Virat Kohli, Paytm first games Sachin Tendulkar and player spot Bhuvneshwar Kumar and Smriti Mandhana. ठीक है, और देख लेते हैं एसबीओ टॉप की बात करें तो ड्वेन ब्रावो, पूमा की बात करें Sunil Chhetri, Kareena Kapoor Khan, Pepsi Salman Khan, Mastercard M S Dhoni, luxury ride Sukhbir Singh. ठीक, JSW cement Sourav Ganguly and Sunil Chhetri, e bike go Harbhajan Singh, Oakley Rohit Sharma, venture industries Saif Ali Khan and Kareena Kapoor Khan, Bihar Khadi Pankaj Tripathi, Gargo international Sonu Sood, Nagarjuna cement Varun Tej Konidela, ये साउथ के एक्टर हैं। WTF win trade fantasy gaming ने हरमनप्रीत कौर और सुरेश रैना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो ये सारे पॉइंट आपको I think याद हो गए होंगे। हम आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आपसे बैंकिंग इंश्योरेंस एंड फाइनेंस में न्यूज की। और यहां पर हम बात करेंगे Canara HSBC Oriental Bank of Commerce life insurance company. ये कंपनी एग्जैक्टली में Canara HSBC OBC life insurance company, मतलब तीन बैंकों ने मिलकर एक इंश्योरेंस कंपनी बनाई है। Canara HSBC OBC life insurance company launches invest 4G plan, invest 4G plan with multiple saving option protection cover. Guys ये इन्वेस्ट 4G का मतलब क्या है? ये कोई 4G नेटवर्क नहीं है। ये 4G का मतलब आपको मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। तो Canara HSBC OBC life insurance company ने इन्वेस्ट 4G प्लान लॉन्च किया है। आइए बात करते हैं इसके बारे में। आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन बनेंगे कि इन्वेस्ट 4G प्लान, एक इंश्योरेंस प्लान किसने लॉन्च किया है? तो Canara HSBC OBC life insurance company ने। आइए बात करते हैं इसके बारे में। देखिए यहां पर देखिए, तो Canara HSBC Oriental Bank of Commerce life insurance company, ये कंपनी है बेटा, तीन बैंकों ने मिलकर कंपनी बनाई है। इन्होंने एक अपना एक नया एक नया unit linked insurance plan launch किया है इन्वेस्ट 4G। देखिए गाइस, तो ये आपके एग्जाम में यूलिप का फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है। तो यूलिप का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान। यहां पे लिखा हुआ है यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान। ये क्या होता है इसके बारे में पहले मैं आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे दूं। देखिए, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान एक ऐसी इंश्योरेंस पॉलिसी होती है, अगर आप इस पॉलिसी में निवेश करते हैं तो आपका आधा पैसा इंश्योरेंस में जाएगा और आपका आधा पैसा शेयर मार्केट में जाएगा। यानी यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान का मतलब क्या होता है कि आपका पैसा शेयर मार्केट में भी निवेश किया जाएगा और इंश्योरेंस पॉलिसीज में भी निवेश किया जाएगा। ठीक है, तो इतना समझ लो कि इन्वेस्ट 4G एक तरह का यूलिप है। यूलिप का मतलब unit unit linked insurance plan. ठीक, अब क्या बोला गया, ये जो इन्वेस्ट 4G है इसमें तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहला ऑप्शन लाइफ ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन केयर ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन सेंचुरी ऑप्शन। तो इन्वेस्ट 4G प्लान एक यूलिप प्लान है और इसमें तीन कैटेगरीज हैं, life option, care option, sanctuary option. आइए बात करते हैं इसके बारे में।
तो life option ensure financial protection to a family in case of the customer unfortunate demise. तो यहां पे क्या बोला गया कि अगर कोई कस्टमर, अगर कोई कस्टमर लाइफ ऑप्शन लेता है और उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को वित्तीय सुरक्षा मिलेगी, उसके परिवार को वित्तीय सुरक्षा मिलेगी लाइफ ऑप्शन में। और वहीं केयर ऑप्शन की बात करें, provide life coverage along with the premium funding benefit. तो लाइफ ऑप्शन, केयर ऑप्शन की बात करें तो ये इंडिविजुअल लेवल पे अगर कोई व्यक्ति केयर ऑप्शन लेता है, उसकी डेथ होती है तो उसके नॉमिनी को, फैमिली को नहीं, नॉमिनी को पैसे मिलेंगे और साथ ही साथ आपके पैसे कहां लगेंगे, शेयर मार्केट में भी लगेंगे। आपको इतने डीप में जाना नहीं है, अगर आप नाम भी याद रखोगे तो काम हो जाएगा आपका। काम कौन सा, पहला आपका लाइफ ऑप्शन, दूसरा केयर ऑप्शन और तीसरा century option. Century option is a whole life option available for the policy holder till the age of hundred years. तो सेंचुरी ऑप्शन पॉलिसी धारक के लिए 100 वर्ष की आयु तक उपलब्ध एक संपूर्ण जीवन विकल्प है। ठीक है, तो century option, life option, care option, ये तीन तरह के प्रोडक्ट हैं किसमें, इन्वेस्ट फोर जी में। इन्वेस्ट फोर जी क्या है, ये एक यूलिप प्लान है, किसने लॉन्च किया है, Canara HSBC Oriental Bank of Commerce life insurance company ने। तो एक बार ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें तो Canara HSBC Oriental Bank of Commerce life insurance company का हेडक्वार्टर गुड़गांव में है और इसके एमडी सीईओ है अनुज माथुर जी, अनुज माथुर जी। तो इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे गाइस, तो एक न्यूज हमने यहां पर कंप्लीट कर ली है। आगे बढ़ते हैं और यहां पर रिवीजन पॉइंट की बात करते हैं। चूंकि केनरा बैंक का नाम सामने आ रहा है, देख लेते हैं एक बार। तो केनरा बैंक ने लॉन्च किया था एक गोल्ड लोन कैंपेन, जिसमें अगर आपके पास गोल्ड है आप बैंक के पास रखिए और आपको लोन मिल जाएगा सस्ते रेट पर 7.85% पर। तो किस बैंक ने गोल्ड लोन कैंपेन लॉन्च किया था? केनरा बैंक ने, पहले इंफॉर्मेशन, ठीक है। Canara bank tie up with the three insurance to provide corona Kavach policy. ये तीन कंपनी कौन थी? New India Assurance Company Limited, ठीक, Bajaj Allianz General Insurance Company Limited और HDFC Ergo health insurance. तो केनरा बैंक ने New India Assurance, Bajaj Allianz और एचडीएफसी अग्रो, इनके साथ मिलकर कोरोना कवच पॉलिसी लॉन्च की थी। ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और बात कर ले, Canara bank has launch a lead management system I lead 2.0, I lead 2.0 inspiring lead system version 2.0। तो आई लीड 2.0 किसने लॉन्च किया? नाम से लग रहा है कि ये आईसीआईसीआई बैंक होगा, बिकॉज आईसीआईसीआई बैंक ही क्या करता है, आईसीआईसीआई बैंक ही क्या करता है, ढेर सारे आ, आ, मतलब आई के नाम से एक प्रोडक्ट लॉन्च करता है। तो आई लीड 2.0 यहां पर लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारे सामने ही है। ऐसे न्यूज को ऐसे, हाँ, हाँ ठीक है, thank you Rama, thank you so much. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब गाइज आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं banking finance में नेक्स्ट न्यूज की, और यहां पर हम बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करने वाले हैं।
Bank of Baroda ink pact with Mahindra and Mahindra for tractor finance. यानी अगर किसी किसान को, किसी फार्मर को, किसी पर्सन को ट्रैक्टर खरीदना है महिंद्रा एंड महिंद्रा का, तो आपको बैंक ऑफ बड़ौदा से लोन मिल जाएगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ पे तो क्या बोला गया है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने महिंद्रा एंड महिंद्रा के साथ टाई अप किया है, तो अगर आपको महिंद्रा एंड महिंद्रा के ट्रैक्टर खरीदते हैं तो आपको बैंक ऑफ बड़ौदा से लोन मिल जाएगा। तो एक पॉइंट ये है, the bank has tied up with the Gromax under the Mahindra stable as the preferred brand. तो महिंद्रा एंड महिंद्रा का एक ब्रांड है ग्रोमैक्स, तो उसके, उसके अगर आप वेरिएंट खरीदेंगे तो आपको लोन मिलेगा। हालांकि ये सब पॉइंट आपके कंफ्यूजन को बढ़ाता है, तो आपको ये पढ़ना नहीं है, सिंपल सी लैंग्वेज में आप पढ़ लीजिए महिंद्रा एंड महिंद्रा के ट्रैक्टर और बैंक ऑफ बड़ौदा लोन देने के लिए, सिंपल सा, इतने में काम आपका हो जाएगा, ठीक है गाइस। आगे बढ़े हम लोग, आगे बढ़े और अब बात करते हैं अबाउट बैंक ऑफ बड़ौदा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर वडोदरा में है, इसके चेयरमैन है हसमुख अधिया जी, एमडी सीईओ संजीव चड्ढा जी, और इसका टैगलाइन है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। तो ये हमारे देश का तीसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक है। पहले नंबर पे SBI है, दूसरे नंबर पे Punjab and national bank, Punjab national bank है, और तीसरे पे बैंक ऑफ बड़ौदा आपका है, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं गाइस, और यहां पर कुछ रिवीजन पॉइंट की बात करते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा या बैंक ऑफ बड़ौदा की जो सब्सिडरी है उसके बारे में। तो bank of Baroda financial solution, जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा के अंडर में काम करती है, इसने institute of company secretaries of India के साथ मिलकर एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था। आपको शायद याद होगा, मैंने पढ़ाया इसे। तो बॉब फाइनेंशियल सॉल्यूशन ने institute of company secretaries of India के साथ मिलकर एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था फॉर द कंपनी सेक्रेटरीज। ये पॉइंट मैंने पढ़ाया हुआ है। Bank of Baroda topped in the ease 2.0 index release by the Indian Banking Association. किसने टॉप किया था? बैंक ऑफ बड़ौदा ने ईज, ईज 2.0 इंडेक्स में। ये भी आपको लर्न करना है। चलिए आगे बढ़े गाइस, और अब बात करते हैं आपसे national news में न्यूज नंबर 1 की। और यहां पर हम बात करेंगे union minister Nitin Gadkari lays foundation stone of India first multi modal logistic park in Assam. तो हमारे देश के केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने असम में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का शिलान्यास किया है। ये मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का मतलब क्या है गाइस? देखिए, अगर हम मैं अभी बात करूं अभी, तो हमारे देश में, हमारे देश में हर गांव और हर शहर को जोड़ने के लिए इस समय भारत माला परियोजना चल रही है। भारत माला, ये भारत माला क्या है तो मैं आपको एक एक्सप्लेन करता हूं। एक्चुअली अगर आप हमारे देश का एक मैप देखोगे ना इस तरह से, तो हमारे देश में क्या है, हमारे देश की जो स्थिति उसके हिसाब से जब भी कार्गो ट्रांसपोर्टेशन होता है, कार्गो मिडिल ईस्ट से लेकर आपका पूरा इधर, आ, मतलब ये ईस्ट एशिया जो है, मतलब इधर म्यांमार, चाइना या और जो कंट्रीज हैं, ये जो शिप्स होती हैं ना, इन शिप्स को पूरा इंडिया से होते हुए श्रीलंका चक्कर मारते हुए फिर ये आगे बढ़ती हैं, है ना। तो ये जो कंपनीज होती हैं फॉरेन की या फॉरेन के कार्गोज होते हैं, इनको काफी ज्यादा, अ, नुकसान होता है ट्रांसपोर्टेशन में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया है सागरमाला। सागरमाला में ये जो हमारे पोर्ट है ना, इन पोर्ट को और डेवलप किया जाएगा, ठीक है, इन पोर्ट को और डेवलप किया जाएगा और फिर इन पोर्ट को हाईवे से कनेक्ट कर दिया जाएगा इस तरह से, ऐसे हाईवे से। तो हाईवे से कनेक्शन का मतलब क्या हुआ, सिंपल सी बात है कि जो कार्गोज आएंगे वो यहां पोर्ट पे उतरेंगे, यहां से हाईवे के थ्रू यहां जाएंगे, यहां से निकल जाएंगे आराम से। तो सागरमाला पोर्ट वाला कॉन्सेप्ट है और भारतमाला हाईवे वाला कॉन्सेप्ट है। तो भारतमाला मतलब अपने देश को हम प्रॉपर रोड्स में, रोड से हाईवे से हम कनेक्ट कर रहे हैं। तो इसको देखते हुए भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जा रहा है। मैं आपको दिखाता हूं, देखिए यहां पे। तो union minister of road transport and highway Shri Nitin Gadkari ji की बात कर लें, इन्होंने virtually laid the foundation stone for the first ever multi modal logistic park. कहां पे? असम में। असम में कहां पर? तो असम की बात करें तो असम में एक डिस्ट्रिक्ट है जोगी गोपा, जोगी गोपा, और वहां पर एक गांव है बोंगाई गांव, बोंगाई गांव, वहां सॉरी बोंगाई गांव डिस्ट्रिक्ट है बेसिकली, हाँ बोंगाई गांव डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर जोगी गोपा एक जगह है, वहां पर यह बनाया जाएगा। फिर सुन लीजिए, असम में बोगाई गांव एक डिस्ट्रिक्ट है और उस डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है जोगाई, जो, जोगी गोपा, सॉरी जोगी गोपा, ये नाम थोड़ा टफ है, जोगी गोपा, तो वहां पर यह बनाया जाएगा। फिर देख लीजिए, भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये असम में, असम के बोगाई गांव जिले में, ठीक है, जिले में एक जगह है क्या, जोगी गोपा, वहां पर यह बनाया जाएगा। ठीक है, क्लियर। तो एक पॉइंट हमने आपको यह बता दिया। आइए आगे बढ़ते हैं गाइस और बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो overall cost of this project is around 693.97 crore rupees. तो छह सौ तिरानवे दशमलव संतानवे करोड़ रुपए इसका, इसका कॉस्ट आएगा and is being develop under the Bharatmala, देखो देखो भारतमाला परियोजना ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, और ये भारतमाला परियोजना के अंतर्गत बनाया जाएगा। कॉस्ट 693.97 करोड़ रुपीस। अच्छा, the logistic park will provide direct connectivity to air, road, rail and waterway to the people of Assam and other part of the north east. तो ये जो, ये जो आपसे बताया जा रहा है कि ये जो आपका मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है, बेसिकली ऐसी जगह होगी जहां पर ये जो, अ, कंटेनर्स होते हैं और ये जो मतलब बिजनेसमैन होते हैं वो अपने अपने कार्गोस यहां पे उतारेंगे और यहां से डायरेक्ट कनेक्शन मिलेगा किसको, रोड के लिए, हाईवेज के लिए, एयर के लिए, रेलवेज के लिए, वाटरवे के लिए। बात समझ आई? तो लॉजिस्टिक पार्क का मतलब यहां पर क्या हुआ, ट्रांसपोर्टेशन को और इजी बनाने की बात हो रही है प्रॉपर। ठीक है, तो एक पॉइंट हमने आपको यहां पर बता दिया। चलिए, तो इतने पॉइंट हमने आपको बता दिए। आगे बढ़ते हैं गाइस और अब यहां पे रिवीजन पॉइंट की बात करेंगे। तो Nitin Gadkari lays foundation stone for the road project worth rupees triple seven crore in Maharashtra. तो गडकरी जी ने महाराष्ट्र में ट्रिपल सेवन करोड़ रुपीस के रोड प्रोजेक्ट का फाउंडेशन रखा। इसके अलावा एमएसएमई मिनिस्टर भी हैं हमारे गडकरी जी, तो उन्होंने टेक्नोलॉजी सेंटर का उद्घाटन किया है भिवाड़ी राजस्थान में। Technology centre Bhiwadi Rajasthan. India now got world second largest road network according to Nitin Gadkari ji. तो नितिन गडकरी जी ने बताया कि भारत पूरे दुनिया का दूसरे नंबर का देश बन गया जिसके पास सबसे बड़ा लार्जेस्ट रोड नेटवर्क है। तो एक पॉइंट ये भी हमारे पास है। Nitin Gadkari to lay the foundation stone of the foundation stone and inaugurate 35 highway project in the MP. तो 35 हाईवे प्रोजेक्ट का इनॉग्रेशन हुआ है एमपी में और नितिन गडकरी ने किया है। एक पॉइंट हो, MB minister Gadkari ji launches khadi gift box of silk mask जब कोविड 19 का प्रकोप चरम पे था। तो ये सब कुछ पॉइंट है रिवीजन के। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं national news में न्यूज नंबर टू की। तो कोविड 19 पैंडेमिक में क्या दिक्कत होगी, एक वीडियो मैंने बनाया था कि इंडियन इकोनॉमी पर क्या चैलेंज मिलेगा और इंडियन इकोनॉमी कहां जाएगी। तो मैंने उस वीडियो में बोला भी था, आपने शायद देखा होगा, अप्रैल मई की बात है, मैंने बनाया था। मैंने आपसे बोला था कि कोविड 19 पैंडेमिक में इंडिया को एक बेनिफिट ये है कि इंडिया के एग्रीकल्चर सेक्टर पे कोरोना वायरस का कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा है और ये आपको देखने को मिल गया। India's agriculture export rise by 14.8% during first five month of the current fiscal. First five month का मतलब हुआ, फिस्कल मतलब हुआ फाइनेंशियल ईयर, यानी अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त। तो अप्रैल से लेके अगस्त का जो डेटा हमारे पास आया है, अगर हम इसको 2019 से कंपैरिजन करें तो हमारे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में 14.8% की वृद्धि देखने को मिली है। 2020 में अप्रैल से लेकर अगस्त तक का जो डेटा आया है, अगर उसे हम कंपैरिजन करते हैं 2019 के अप्रैल से अगस्त तक, तो हमारे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में 14.8% का इजाफा हुआ है। आइए बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। देखिए यहां पे तो भारत का जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट है वो रिकवर कर रहा है पैंडेमिक से, और रिकवर करने के बाद अगर हम बात करें तो export of major farm product stood at 53,000 crore rupees in the five month period between April and August 2020-21, a rise of 14.8% compared to the corresponding period last year. इसको सिंपल भाषा में समझाते हैं। सिंपल भाषा में यह है कि export of major farm product मतलब जो हमारे जो हमारे बेसिकली प्रमुख कृषि उत्पाद है, प्रमुख, अगर उनके एक्सपोर्ट की बात करें तो 2020-21 में तिरपन हजार करोड़ रुपए यहां से हमें अर्निंग मिली पांच महीने में। और यही अर्निंग अगर हम कंपैरिजन करते हैं लास्ट ईयर से 19 से, तो हमको 14.8% ग्रोथ देखने को मिलता है। यानी आपको ये डेटा लर्न करना है और ये डेटा लर्न करना है, दो डेटा आपको यहां पे पढ़ना है और याद रखना है इसे, ठीक है। तो एक पॉइंट हमने आपको यहां पर बता दिया, ठीक है। तो एक गाइस क्लियर है न्यूज। तो न्यूज हमारी क्या है कि हमारे देश में अप्रैल से लेकर अगस्त तक जो भी एग्रीकल्चर हमने एक्सपोर्ट किया है लास्ट ईयर से हम 14.8% ग्रोथ पर है। मेजर क्रॉप प्रोडक्शन की बात करें तो इनका टोटल रेवेन्यू आया है 53,000 करोड़ रुपीस, 14.8% ग्रोथ देखने को में मिली है। तो एक पॉइंट आपके सामने ये है, आराम से याद कर लेंगे आप, ठीक है। चलिए अब यहां पर एक्सपोर्ट से जुड़े हुए कुछ न्यूज की हम बात करेंगे आपसे, ठीक है। जैसे Gujarat top NITI Aayog inaugural export preparedness index 2020। तो नीति आयोग ने अपना पहला एक इंडेक्स निकाला था, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020, मतलब कौन सा राज्य एक्सपोर्ट करने के मामले में सबसे आगे है और सबसे अच्छी तैयारी उसकी है, तो गुजरात ने इसमें टॉप किया था। और देख लीजिए, Reserve Bank of India extended the interest subsidy scheme for exporter till 31 March 2021। तो कोविड 19 पेंडेमिक के दौरान रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंसमेंट किया था जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं उनको हम सस्ते रेट पर लोन देंगे।
तो ये जो वादा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का उसने निभाया, और इवन निभाया नहीं, 31 मार्च 2021 के लिए भी बढ़ा दिया है कि 31 मार्च तक 2021 तक हम एक्सपोर्टर को सस्ते रेट पर लोन देंगे। ठीक है, और देख लीजिए, digital summit on export organised by the Confederation of Indian Industry participated by Piyush Goyal. तो हमारे देश में डिजिटल समिट ऑन एक्सपोर्ट हुआ था जिसको कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया था और पीयूष गोयल ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, Bangladesh government allow limited export of the hilsa fish to India. Bangladesh ने दुर्गा पूजा के मौके पर एक अनाउंसमेंट किया था कि हाँ, हाँ उनके देश के जो मतलब बेसिकली फिशरीज वाले बिजनेसमैन हैं वो इंडिया को लिमिटेड एक्सपोर्ट हिल्सा फिश की कर सकते हैं। ठीक है, Haryana is the largest exporter of basmati rice in India. एक पॉइंट आपको नहीं बताया गया। ठीक है, चलिए, तो ये सारे पॉइंट हमने आपको एक्सप्लेन कर दिए गाइस। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं national news में न्यूज नंबर थ्री की, और यहां हम बात करेंगे नीति आयोग की। NITI Aayog to establish frontier technology cloud innovation centre with AWS। सुनना बहुत ध्यान से, NITI Aayog to establish frontier technology cloud innovation centre with the AWS। और यहां पर AWS में आपको यहां पे अमेजॉन का साइन मिल रहा है, तो AWS का मतलब होता है अमेजन वेब सर्विसेज। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था कि Airtel payment bank, Airtel Airtel company ने भी इनसे एग्रीमेंट किया है। तो AWS का मतलब क्या हो गया, अमेजन की बात यहां पे हो रही है। तो नीति आयोग एस्टैब्लिश करेगा frontier technology cloud innovation centre with AWS। इसका मतलब क्या है आपको आगे दिखाते हैं। पहले तो आपको ये याद होना चाहिए, NITI Aayog frontier technology cloud centre develop करेगा किसके साथ, AWS से मिलकर। आइए बात करते हैं पूरे पॉइंट की। ठीक है, हाँ, AWS का मतलब मैं आपको बताया मैंने ना, Amazon web services, Amazon web services. आइए बात करते हैं अमेजन वेब सर्विस का मतलब क्या हुआ। अमेजन के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, अमेजन केवल वेबसाइट नहीं है, ई कॉमर्स नहीं है, अमेजन बहुत तरह के सॉफ्टवेयर भी बनाती है, है ना। जैसे कि इसके, इसका एक सॉफ्टवेयर बड़ा फेमस है, फेशियल रिकॉग्निशन, ये अमेजन का ही था। अमेजन, आप लोग नहीं अलेक्सा यूज करते हो, है ना, तो अमेजन के बहुत सारे आइटम्स हैं, तो उन सबको हम कंपाइल कर दें अगर, तो इसे हम क्या बोलेंगे, अमेजन वेब सर्विसेज। देखिए, तो नीति आयोग ने अनाउंसमेंट किया है to establish of a frontier technology cloud innovation centre, frontier technology cloud innovation centre with the Amazon web services. It is the first of first of its kind in India. तो ये अपनी तरह का पहला सेंटर भारत में होने वाला है। इससे फायदा हमें क्या मिलेगा, आइए बात करते हैं आपसे। ठीक है, देखिए यहां पे The CIC is part of the AWS CIC Global Program, which provide an opportunity for government agencies, non-profit and educational institute to come together or pressing on pressing challenges, apply design thinking, test new ideas and access the technology expertise of AWS. मैं आपको एग्जांपल देता हूं।
जैसे क्या है गाइस, दिल्ली में क्या है, दिल्ली में मेरे दोस्त ने एक स्टूडियो खोला हुआ है, दिल्ली में मेरे दोस्त ने एक स्टूडियो खोला हुआ है। अगर आपको यूट्यूब वीडियोस बनाने हैं आप उस स्टूडियो में जाइए और उसके सर्विसेज का आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए वो आपको देगा, अगर आपको इक्विपमेंट चलाना आता नहीं आता है वो आपको ट्रेनिंग देगा। मतलब एक ऐसा स्टूडियो है जहां पर आप अपने गाने रिकॉर्ड कर सकते हो, पूरा इंस्ट्रूमेंट उसके पास है, आप चाहे अपने वीडियोस बना सकते हो, एडिटिंग वेडिटिंग सब वो करने वाले हैं। तो ऐसे ही क्या है, AWS का ये सेंटर होता है। इसमें क्या होता है, आप गवर्नमेंट हो, आप नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो, आप आइए यहाँ पे, यहां पर आइए, आपको कोई सॉफ्टवेयर बनाने हैं, आप कुछ रिसर्च कर रहे हो, आपको टेक्नोलॉजी की जरूरत है, सब कुछ आपको यहां पे दिया जाएगा। मेरी बात समझ में आ गई होगी मेरे हिसाब से। तो आपको बस याद कर रखना है कि नीति आयोग एक frontier technology cloud innovation centre बनाएगा, किस, किसके साथ मिलकर, अमेजन वेब सर्विस से मिलकर, ठीक है। तो एक पॉइंट आपके सामने, ठीक है, तो ये पॉइंट हमने आपको बता दिया है, तो आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अबाउट नीति आयोग। तो नीति आयोग के हेडक्वार्टर दिल्ली में है, इसके चेयरपर्सन नरेंद्र मोदी जी हैं, वाइस चेयरपर्सन राजीव कुमार जी हैं और सीईओ अमिताभ कांत जी हैं। नीति आयोग तो न्यू दिल्ली, नरेंद्र मोदी, राजीव कुमार और अमिताभ कांत, इसकी पूरी इंफॉर्मेशन हमने आपको दे दी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए गाइस अब बात करेंगे स्टेट लेवल न्यूज की, और स्टेट लेवल में हम बात करेंगे असम की। तो असम में कटी बिहू जो यहाँ का जो फेस्टिवल होता है वो सेलिब्रेट किया गया। तो बिहू असम का हमको बताइए। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन केवल इतना बनता है कि कटी बिहू सेलिब्रेट फेस्टिवल ये किस राज्य में सेलिब्रेट किया गया, आपका आंसर क्या होगा, असम में होगा, ठीक है। तो एक पॉइंट आपके सामने याद रखेगा, ठीक है। तो और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। आपसे यह बताया गया कि असम में बोगाई गांव, आपको अभी बोगाई गांव के बारे में इंफॉर्मेशन दी, वहां पर कटी बिहू फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया। और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो कटी बिहू फेस्टिवल असम, कटी बिहू फेस्टिवल असम, इतना आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अबाउट असम के बारे में बात कर लें। तो असम की कैपिटल दिसपुर है, यहां के चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल जी हैं, गवर्नर जगदीश मुखी जी हैं और chief justice of the Guwahati supreme court कौन है इस समय, एन कोटेश्वर सिंह जी हैं। Capital Dispur, chief minister Sarbananda Sonowal, governor Jagdish Mukhi and chief justice of the Guwahati high court तो एन कोटेश्वर सिंह, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारे सामने है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, और यहां पर कुछ रिवीजन पॉइंट की बात कर लें, जरूरी है क्योंकि एग्जाम्स हमारे बहुत सर पे हैं हमारे, ठीक है। तो centre government approve rupees 1407 crore for the implementation of the Jal Jeevan Mission in Assam. तो असम में जल जीवन मिशन के लिए 1407 करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एलोकेट किए हैं, ठीक है। इसके अलावा NABARD provide 270 crore special liquidity facility to Assam Gramin Vikas bank. तो नाबार्ड असम ग्रामीण विकास बैंक को 270 करोड़ रुपए देगा।
ठीक है, क्योंकि क्योंकि असम ग्रामीण विकास बैंक ने बताया होगा गवर्नमेंट को कि भाई हमारे देश में जो किसान है, जो हमारे अकाउंट होल्डर्स हैं, उनको दिक्कत है, तो 270 करोड़ मतलब नाबार्ड 270 करोड़ रुपीस देगा असम ग्रामीण विकास बैंक को, और असम ग्रामीण विकास बैंक ये पैसा आगे अपने कस्टमर को प्रोवाइड करेगा। ठीक है, चलिए और देख लेते हैं। तीन मेंबर की हाई लेवल कमेटी बनाई गई और ये कमेटी को लीड करेंगे एस सी एल दास। क्यों बनाई गई? पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ने बनाया है to inquiry the Assam oil well disaster. कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था ना कि असम में तेल कुएं में आग लग गई थी, तो उसको चेक करने के लिए, इंक्वायरी करने के लिए तीन मेंबर कमेटी बनाई पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ने, लीड करेंगे एस सी एल दास आपके सामने। Assam government to set up skill university worth rupees 900 crore at Darrang district. तो असम में एक डिस्ट्रिक्ट है दरंग, दरंग जिले में 900 करोड़ रुपए का एक स्किल यूनिवर्सिटी असम बना रहा है, यह भी पॉइंट हमने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, स्टेट लेवल न्यूज की बात करें तो एक चिंता की खबर हमारे लिए है। असा, Asan, Asan conservation reserve become Uttarakhand first Ramsar site. तो उत्तराखंड को अपना पहला रैमसर साइट मिल गया है। रैमसर साइट का मतलब क्या होता है बेटा कि जो भी हमारे देश के जलीय वातावरण वाले प्लेस होते हैं, मतलब कि कंजर्वेयर हो गया, नदी हो गई, झील हो गया, अगर ये सूखने लगती हैं, इनका जो एरिया है, एरिया वो सिकुड़ने लगता है, गंदगी हो जाती है, पॉल्यूशन हो जाता है, तो उस साइट को बचाने के लिए उसको रैमसर साइट का टैग मिल जाता है। रैमसर का मतलब खतरनाक स्थिति, किसी भी, किसी भी पानी वाले एरिया की हम बात कर लें, चाहे वो रिजर्वेयर हो, चाहे वो लेक हो, चाहे वो कोई नदी हो, क्लियर, रैमसर साइट। तो, तो उत्तराखंड को उसका पहला रैमसर साइट मिल गया है, असान कंजर्वेशन। दिक्कत यहां पे है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने इसके बारे में अनाउंसमेंट कर दिया है। आइए बात करते हैं इसके बारे में। देखिए, Asan conservation reserve has become Uttarakhand first Ramsar site, making it a wetland of international importance, announced the Ministry of Environment, Forest and Climate Change. तो प्रकाश जावड़ेकर जी हमारे देश के, अ, अ, एनवायरनमेंट मिनिस्टर, आपको बताइएगा इस, सुनना वो ध्यान से। तो प्रकाश जावड़ेकर जी ने अनाउंसमेंट किया है कि उत्तराखंड को उसका पहला रैमसर साइट मिल गया है असान कंजर्वेशन। और जब भी किसी साइट को रैमसर साइट बोला जाता है, मतलब कि इसको अब बचाना पड़ेगा, wetland of the international importance ये हो गया है, इसको बचाना पड़ेगा। तो एक पॉइंट हमारे सामने ये है। और अगर इसके बारे में बात करें तो हाँ, दीपक कुमार बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन आपने दी। तो, uh, the reserve is located on the bank of the Yamuna river near Dehradun district in the Garhwal region. तो उत्तराखंड के गढ़वाल रीजन में देहरादून के पा-, देहरादून में ये यमुना रिवर के किनारे ये रिजर्वेयर था। अब ये दिक्कत में है। और अगर, अगर बात करें तो राइट now हमारे देश में टोटल 38 रैमसर साइट हो चुके हैं, the highest in South Asia. South Asia में सबसे ज्यादा रैमसर साइट इंडिया में है एंड उत्तराखंड को पहला रैमसर साइट मिला है। तो जो मैं इंफॉर्मेशन बोल रहा था वो आपके पास तो है ही है, ठीक है। तो टोटल अब इंडिया में 38 रैमसर साइट हो गए हैं, हाईएस्ट इन साउथ एशिया, और उत्तराखंड का पहला, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारे सामने ये है, हमने बता दिया।
चलिए, तो ये सारी न्यूज हमने बात कर ली। आगे बढ़ते हैं गाइस अबाउट उत्तराखंड। उत्तराखंड की बात कर लें तो उसके गवर्नर बेबी रानी मौर्य जी हैं, कैपिटल देहरादून इन विंटर और Gairsain in summer. Gairsain in summer ये पॉइंट आपके लिए नया है, गैरसैन इन समर ये Current Affairs का पॉइंट भी है आपका, ठीक है। चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत जी हैं। तो कौन-कौन से नेशनल पार्क उत्तराखंड में है? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क हमारे देश का सबसे पुराना national park, Gangotri national park, Govind national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park और valley of flower national park. I hope क्या इसकी आप लोगों ने मेरा नेशनल पार्क का ट्रिक पढ़ा होगा, तो मैंने उसमें ये सब ट्रिक के थ्रू पढ़ाया हुआ है, है ना, आपको याद होगा मेरे ख्याल से। तो ये सारे, ये सारे जो आपके, ये सारे जो आपके नेशनल पार्क्स हैं उसकी लिस्ट मैंने आपको दे दी है जो उत्तराखंड में है, ठीक है। आइए और बात कर लेते हैं। तो रिसेंटली उत्तराखंड गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन किया था आईटीबीपी के साथ, Indo Tibetan border police force to promote adventure tourism at the Tehri lake. याद है ना, मैंने पढ़ाया था आपको, 20 साल का पूरा ये एग्रीमेंट हुआ है, 20 साल के लिए, ठीक है। Uttarakhand chief minister Trivendra Singh Rawat along with the forest and the wild life minister Harak Singh inaugurated the city forest Anandwan developed by the forest department in, uh, Jhajra forest range. तो आनंदवन आपको याद रखना केवल कि आनंदवन कहां बना, तो आनंदवन जो है वो उत्तराखंड में बना है, इतना याद कर लीजिए, काम का हो जाएगा इसमें। और देख लें, Uttarakhand Karnataka paired under the Ek Bharat Shreshtha Bharat programme. तो उत्तराखंड और कर्नाटका को एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोग्राम में पेयर किया गया है। उत्तराखंड कर्नाटका को एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोग्राम में पेयर किया गया है। Uttarakhand government to develop Sanskrit Gram across the state, ये भी आपको बताया गया है, संस्कृत ग्राम बनाए जाएंगे across the state. Uttarakhand forest department develop India का first lichen park in the Munsiyari district. ये सब पॉइंट आपको पढ़ाए गए हैं, ठीक है। कहां मिलेगा प्रशांत द्विवेदी जी, आप एक काम करिए, national park by Abhijeet sir guidely आप सर्च कर लीजिए, आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। मेरे और भी वीडियोस पड़े हैं, लेकिन guidely वाला वीडियो बेस्ट है बिकॉज वो पूरे एक वीडियो में आपको पूरी नेशनल पार्क मालूम चल जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे कमिटीज एंड पैनल की। और यहां पर आपको हम बता रहे हैं कि सेबी के बारे में, SEBI constitute a committee for the market data sharing. SEBI ने कमेटी बनाई है मार्केट में जो भी डेटा है उसको शेयर करने के लिए, सेबी ने कमेटी बनाई है। आइए देखते हैं यहां पर, ठीक है। तो SEBI has constituted a market data advisory committee, standing committee to recommend appropriate policy for access to securities market data, ठीक है। सिंपल करते हैं, सिंपल करते हैं इसे। तो जो भी मार्केट में हो रहा है, शेयर मार्केट में, डिबेंचर्स मार्केट में, डेप्ट मार्केट में, कैपिटल मार्केट में, उन सबका डेटा सेबी के साथ प्रॉपर शेयर हो, इसके लिए सेबी ने एक मार्केट डेटा एडवाइजरी कमेटी बनाई है। कॉन्सेप्ट समझो पहले। तो सेबी ने कमेटी बनाई है किस लिए, आपको मालूम चल गया, for the market data advisory committee, for the data, for the market data sharing. और आगे बढ़ते हैं, this committee is headed by the Madhabi Puri Buch, whole time member SEBI and the CEO of the stock exchange, ठीक है।
तो माधवी पुरी बुक की अभी इन्फॉर्म अभी न्यूज में थी, इनको मिला हुआ एक्सटेंशन गाइस आपको पता ही है। तो इस कमेटी को लीड कौन करेंगी? माधुरी पुरी बुक करेंगे, सिंपल सी भाषा में। तो सेबी ने एक कमेटी बनाई है for the for the sharing of market data और इसको लीड करेंगी माधवी पुरी बुक। इतना याद कर लीजिए, काम आपका हो जाएगा और इतना कुछ पढ़ने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। हाँ हाँ बिल्कुल दीपक कुमार जी मिला था, मैं वही आपको बता रहा था गाइस। तो ये पॉइंट हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया, याद कर लीजिएगा, बहुत सिंपल सा है। Current affairs को जितना सिंपल आप करेंगे उतना जल्दी आप याद कर पाएंगे इसे, ठीक है। चलिए अबाउट सेबी, सेबी को 1992 में फाउंड किया गया, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और अजय त्यागी इसके चेयरपर्सन है, तो ये आपको मालूम ही है। आगे बढ़े गाइस, रिवीजन पॉइंट की बात करें तो यहां पर मैंने आपको यहां पर मैंने आपको जितने भी कमेटीज हैं और कौन से लीड कर रहा है उसकी इंफॉर्मेशन दी हुई है, पूरे पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे insolvency bankruptcy board of India advisory committee on the service provider, इसको लीड करेंगे TV Mohandas Pai ji. MSME loan scheme implementation Rajnath Singh ji इसको लीड करेंगे। Welfare of the freedom fighter G Kishan Reddy ji lead करेंगे। Review private bank share holding norms तो पीके मोहंती इसको लीड करेंगे। मैंने कई बार आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है। Trustee trustee of PM care fund Sunil Kumar Gupta ji lead करेंगे। Insolvency bankruptcy board of India का reconstitute advisory panel on corporate insolvency resolution process को उदय कोटक जी लीड करेंगे। तो SEBI panel suggest measure to strengthen enforcement recovery mechanism, तो अनिल देव इसको लीड कर रहे थे, ठीक है। Assam gas leak BP Katke, Assam gas leak न कि पेट्रोलियम कुएं को, को, पेट्रोलियम कुएं की हम बात कर रहे हैं। असम गैस लीक में बीपी काटके, याद रखिएगा ये सब चीजें, ठीक है, भूलिएगा नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिवी पूछ रहे हैं कि ऑल लर्न करने हैं, शिवी अग्रवाल जी <laughs> ये तो मतलब बहुत ही कम इंफॉर्मेशन थी, आपको बहुत सारी चीजें पढ़नी है। और पहली बात बेटा कि अपने माइंड से ये बातें निकाल दो कि इतना पढ़ना है, कुछ नहीं पढ़ना है आपको, ये बहुत कम डेटा है, बहुत कम है। डेली पढ़िए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, आराम से कर लेंगे। एक साथ पढ़ेंगे तो कभी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं अवार्ड एंड ऑनर की, और यहां पर हम बात करेंगे आईएसए, तो international solar alliance solar award conferred for the first time. तो इंटरनेशनल सोलर एलियंस ने लास्ट ईयर बताया था कि हम सोलर अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और पहला सोलर अवार्ड अब डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया गया है। आईएस के बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन दिखाते हैं, देखिए यहां पे पहली बार ऐसा हुआ है जब से इंटरनेशनल सोलर एलियंस बना है। Solar award were presented during the third assembly of the International Solar Alliance. तो इंटरनेशनल सोलर एलियंस का थर्ड असेंबली चल रहा है। मैंने आपको बताया भी था कि इसमें इंडिया को प्रेसिडेंट और फ्रांस को को प्रेसिडेंट चुना गया है, तो वहां पर सोलर अवार्ड भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए हैं इंटरनेशनल सोलर एलियंस के थर्ड असेंबली में।
ये अवार्ड क्या थे, किसको मिले, हम पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं। देखिए तो तीन अवार्ड यहां पर बेसिकली दिए जाएंगे, तीन अवार्ड, और ये कौन कौन से हैं? विश्वेश्वरैया अवार्ड, कल्पना चावला अवार्ड और दिवाकर अवार्ड। ये तीन अवार्ड दिए गए, कौन कौन से? Visvesvaraya award, Kalpana Chawla award and Diwakar award. आइए बात करते हैं, ठीक है। तो विश्वेश्वरैया अवार्ड दिया गया है जापान को, जापान को विश्वेश्वरैया अवार्ड दिया गया है जापान को और नीदरलैंड को, दो लोग को। तो जापान को और Japan for the Asia Pacific region and the Netherland for the Europe and other region. तो जापान को और यूरोप और नीदरलैंड को दिया गया है विश्वेश्वरैया अवार्ड, ठीक। कल्पना चावला अवार्ड की बात करें, doctor Bhim Singh from the IIT Delhi, doctor Ayesha Alnuaimi, Ayesha Alnuaimi, इनको मिला है, दुबई इलेक्ट्रिसिटी के में काम करती है बेसिकली, और वाटर अथॉरिटी यूएई को मिला है, मतलब नहीं सॉरी सॉरी दो लोग को और मिला है, डॉक्टर भीम सिंह को मिला है IIT Delhi and doctor Ayesha को मिला है, ये basically Dubai electricity and water authority में काम करती हैं। दो लोग को मिला है, फिर सुन लो, तीन लोग को नहीं, दो लोग को, डॉक्टर भीम सिंह को मिला है और डॉक्टर आयशा को मिला है, ठीक। दिवाकर अवार्ड की बात कर ले, ये अर्पण इंस्टीट्यूट को मिला है, हरियाणा में है, और आरुषि सोसाइटी को मिला है ये, ठीक। देख लीजिए फिर से एक बार आपको मैं अवार्ड रिवाइज करवा दे रहा हूं। विश्वेश्वरैया अवार्ड मिला है जापान को और नीदरलैंड को, ठीक है, याद हो जाएगा। कल्पना चावला अवार्ड दो लोगों को मिला है, डॉक्टर भीम सिंह को from the IIT Delhi and doctor Ayesha को, ये Dubai electricity and water authority में काम करती हैं, ठीक। और दिवाकर अवार्ड की बात करें तो ये अर्पण इंस्टीट्यूट को मिला है और आरुषि सोसाइटी को मिला है। तो इतना याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपको हमने सारे अवार्ड के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी। Sangeeta thank you so much. तो ये पॉइंट हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया। आगे बढ़ते हैं about the international solar alliance. तो इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है, ठीक है। फाउंडेड थर्टीएथ नवंबर 2050 और फाउंडर्स कौन थे? नरेंद्र मोदी जी थे और फ्रैंक फ्रैंकियोस होलांडे थे। दैट टाइम पर ये फ्रांस के प्रेसिडेंट थे। तो ये इंफॉर्मेशन हमने आपको बता दी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर अवार्ड एंड प्राइजेस में भी रिवीजन पॉइंट है, जैसे order of the rising sun by Japan government, ये मिला है थंगजाम दाबली सिंह को मिला है, थंगजाम ढबाली सिंह को मिला है। निक्की एशिया प्राइज ये टी प्रदीप जी को मिला है। 2020 का पुलित्जर प्राइज डर यसीन, मुख्तार खान एंड चन्नी आनंद को मिला है, ठीक है, तीन लोगों को मिला है। ये पुलित्जर प्राइज एग्जाम में आएगा तो इसे आपको याद कर लेना है। इसके अलावा 40 most influential Asian under 40 by Asia one, ये अवार्ड किसे मिला है? श्रेणी गोदावत को मिला है, ठीक। World war second medal by Russian president Vladimir Putin, ये अवार्ड मिला है किम जोंग उन को मिला है, ठीक। Young career award in nano science and technology for the year of 2020 Saurabh Lodha को ये अवार्ड दिया गया है।
ठीक है। Freedom of speech award Siddharth Varadarajan को मिला है। Fed Cup Hart award Sania Mirza को मिला है। Vice admiral G M Hiranandani memorial rolling trophy for the year 2020 ये मिला अक्षय कुमार को। अक्षय कुमार ये एक्टर नहीं, Akshay Kumar commander of the anti submarine warfare school of the southern naval command में काम करते हैं कोची में, ठीक है। और देख लीजिए कोरोना वायरस हीरो अवार्ड की बात करें तो ये लैला खान को मिला है, अमेरिकन पाकिस्तानी है, और शाव्या को मिला है, ये इंडियन अमेरिकन है। ये डोनाल्ड ट्रंप ने ये अवार्ड खुद दिया था, ठीक। अलेक्जेंडर डेलरिम्पल अवार्ड की बात करें, विनय बाधवार को मिला है फॉर द नेशनल हाइड्रोग्राफर हैं हमारे देश के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, अब बात करते हैं डिफेंस की। और डिफेंस में इंडिया काफी ज्यादा अग्रेसिव हो चुका है, ये आप देख पा रहे हैं। तो India successfully test fire stand off anti tank missile off Odisha coast. तो भारत ने ओडिशा के तट पर stand off anti tank missile, anti tank missile का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। इसे हम सैंट बोलते हैं, S A N T, stand off anti tank missile. आइए बात करते हैं इसके बारे में। तो India successfully flight tested its indigenously developed stand off anti tank SANT missile from the integrated test range of the Odisha coast. तो ओडिशा के तट पर जो हमारा परीक्षण रेंज है वहां पे स्वदेशी रूप से विकसित stand off anti tank missile का सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया गया है। The missile was test fire from a, ठीक है, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। तो पहले आपको सैंट का नाम याद रखना है। ये सैंट क्या है? ये एंटी टैंक मिसाइल है। अब आगे देखो, आगे देखो, SANT is an air to surface missile. तो ये एयर टू सरफेस मिसाइल है, मतलब हवा से ये सतह पे मार करेगा, ठीक है। यानी कि इसका मतलब सिंपल सा है कि ये हमारे देश के जो ये हेलीकॉप्टर्स हैं और जो हमारे फाइटर एयरक्राफ्ट हैं उन पर ये लोड किया जाएगा और ये हवा से टैंकों पर इसको निशाना बनाया जाएगा, ठीक है। तो और ये क्यों किया गया पता है? क्योंकि जो चाइना के टैंक है ना वो हमसे संख्या में बहुत ज्यादा है। चाइना के टैंक संख्या में हमसे बहुत ज्यादा है। लेकिन गाइज एक बात मैं आपको बता दूं, चाइना के पास टैंक ज्यादा हो लेकिन उसका मतलब इंडिया के लिए नहीं है, क्योंकि चाइना और इंडिया के बीच में जो बॉर्डर शेयरिंग है ना वो maximum border sharing 90% border sharing पहाड़ों पर है और वहां पर टैंक काम नहीं करते, ठीक है। फिलहाल तो सेंट की बात करें तो सेंट एंटी एक एयर टू सरफेस मिसाइल है और इसे डीआरडीओ ने डेवलप किया है for the Indian air force, for the Indian air force. It is an upgraded version of the anti tank missile helicopter launch Nag Nag Helina. तो ये हेलिना का एक अपग्रेडेड वर्जन भी है। और this was the 11th missile test fire by the India within one and half month. डेढ़ महीनों में ये भारत का ग्यारहवां परीक्षण है मिसाइल का आपके सामने, ठीक है। तो हवा से जमीन और क्या बोलेंगे इसे, मतलब एयर टू सरफेस को और क्या बोलेंगे, हवा से जमीन ही तो बोलेंगे। तो ये वो मिसाइल है, तो हमने आपको ये बता दिया, ठीक है। तो याद रखिएगा इस चीज को।
क्लियर गाइस? तो एक पॉइंट हमारे सामने ये है। हम सेंट मिसाइल की बात कर रहे थे, डीआरडीओ ने डेवलप किया है, तो ये एयर टू सरफेस मिसाइल है और इसका पूरा नाम है क्या? Stand off, stand off anti tank missile. और ये ओडिशा तट पे परीक्षण किया गया। हेलिना का ये अपग्रेडेड वर्जन है, इतना आपको याद रखना है बस, ठीक है। तो प्रीवियस टेन मिसाइल टेस्ट कौन कौन से हुए? ये तो ग्यारहवां था। तो एक तो आपका था निर्भय क्रूज मिसाइल, एक आपका था रुद्रम एंटी रेडिएशन मिसाइल, एक था new version of the Shaurya missile, laser guided anti tank missile, BrahMos missile successfully test fire at the nearly three x speed of the sound, है ना, और Prithvi two missile, Prithvi two missile, Rustom two drone हमारा है, ड्रोन है बेसिकली वो है, torpedo smart, flight test of Abhyas and test fire of hypersonic technology demonstrator vehicle. ये टेन चीजों का हमने पहले परीक्षण कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे 20 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया। तो वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे मतलब कि इसे हिंदी में हम क्या बोलेंगे? विश्व सांख्यिकी दिवस। वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे 20 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया। अगर हम बात करते हैं तो उसकी थीम क्या है इस बार? थीम है connecting the world with data we can trust. Connecting the world with data we can trust, connecting the world with data we can trust. तो एक पॉइंट आपके सामने ये है, ठीक है। आगे बढ़े और बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, world osteoporosis day. World osteoporosis day twenty October को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे ये एक बीमारी होती है हड्डी की, आपको पता ही है। और अगर हम बात करते हैं इसकी थीम तो दैट्स ऑस्टियोपोरोसिस इस बार की थीम है, बीस अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अब बात करेंगे MCQs की, तो कल जो हमने पढ़ा है उसके बारे में हम बात करेंगे। यहां पर पहला पॉइंट आपके सामने है, कौन सा है देखिए यहाँ पे, तो what is the rank of India in the Asia power index 2020? What is the rank of India in the Asia power index 2020, क्या रैंक है ये आपसे पूछा गया है। पांच ऑप्शन आपके पास है, आंसर क्या होगा आपका? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा फोर्थ, ऑप्शन नंबर सी। तो यूएस ने टॉप किया है और इंडिया चौथे नंबर पे आपको मैंने बताया था। उसके अलावा which country has top the Asia power index, तो मैंने अभी आपसे बोला कि यूएस ने टॉप किया है, US then China then Japan then Bharat. तो US option number C is right answer. India has join hand with which of the following country for its e health initiative? तो ई हेल्थ इनिशिएटिव का आंसर क्या होगा, मैंने ये भी आपको पढ़ाया है। तो ई हेल्थ इनिशिएटिव का आंसर होगा Netherland, option number D is right answer. Name the home secretary of India whose term has been extended till August 2021। कल हम बात कर चुके हैं। तो हमारे देश के होम सेक्रेटरी कौन है? इनका नाम है mister Ajay Kumar Bhalla ji, option number C is right answer. Recently which political leader of Jammu and Kashmir has been release from detention? कौन हुई है? तो ये हुई है महबूबा जी। तो Mehbooba Mufti, option number A is right answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Who has appointed as special police observer for the Madhya Pradesh Legislative Assembly?
आंसर क्या होगा? आंसर होगा M K Das ji, option number D. M K Das ji, option number D is right answer. Tata Motor partner with which of the following bank for financing of passengers vehicle? Tata Motors कौन सा बैंक? कौन सा बैंक? मैंने पूरा पढ़ाया था कल आपको। इसका आंसर क्या होगा? HDFC, option number C is right answer. Next point, the National Cooperative Development Corporation will launch which scheme to fund cooperative health care facilities? बहुत सारी एक्स्ट्रा न्यूज भी हमारे पीडीएफ में होती हैं, तो ये भी आप हमारा पीडीएफ आपको जरूर पढ़ना चाहिए, तो आप इसका आंसर दे लेंगे। इसका आंसर है Ayushman Sahakar, option number E. Ayushman Sahakar, option number E. हमारे पीडीएफ में कल ये न्यूज, न्यूज है। Which country has invited Prime Minister Narendra Modi to join the celebration of the 50 year of the country's independence? And the answer is Bangladesh. Option number C is right answer. Next point, food regulator FSSAI new food safety compliance platform to become operational across India from which, uh, which month? क्या इसका आंसर होगा? मैंने आपको बताया था कि FSSAI चाहता है कि नवंबर से, नवंबर से ये पूरे देश में इनका जो नया प्लेटफॉर्म है वो लॉन्च हो जाए। ठीक है। Name the naval exercise which is scheduled to be conducted by the Indian and Sri Lankan navy, कहां पर? त्रिंकोमाली में। तो आंसर क्या होगा? Answer is SLINEX, option number D is right answer. The SLINEX जो ये एक्सरसाइज है इंडिया श्रीलंका बीच में, ये कौन सा एडिशन है ये आपसे पूछा गया। ये कौन सा एडिशन है? तो ये एडिशन है आठवां, option number C is right answer. Who among the following has recently won the Young Achievers Award 2020? Young Achiever Award किसको मिला? Answer is Sana Hazari, option number C is right answer. Who among the following has won gold at the 2020 Sheikh Russel International Air Rifle Championship organized by the Bangladesh Shooting Sports Federation? And the answer is Elavenil Valarivan. Option number C is right answer. Next point. Who among the following has won the 9 honors at the 2020 Billboard Music Award? 9 honor. तो इसका इनका नाम क्या है? इनका नाम है Post Malone, option number C. Who among the following has clinched the women single title at the Denmark Open? Badminton का टूर्नामेंट था ये, और इसका आंसर क्या हो गया? Nozomi Okuhara, option number E. Who has won the men single title of badminton at Denmark Open? इनका नाम क्या है? Anders Antonsen, option number B is right answer. The central government has amended the Panchayat law to set up district development council in which state? The central government has amended the Panchayat law to set up district development council in which state? हमारे देश में ऐसा पहली बार होगा और इसका आंसर होगा Jammu and Kashmir, option number B is right answer. The first ever SCO startup forum will be launch on which date ahead of SCO? तो डेट आपके एग्जाम में आते नहीं है, ये इतना आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, डेट आपके एग्जाम में नहीं आते हैं, तो इस क्वेश्चन को आप स्किप कर सकते हैं। अक्टूबर 27, ऑप्शन नंबर डी।
Government extended concessional rate on cargo movement between India and the Chabahar port in which country? Chabahar port किस देश में है? तो चाबहार पोर्ट जो है वो कहां पे है? ईरान में है। Option number B is right answer. तो गाइस ये था हमारा आज का Current Affairs. मिलेंगे 11 बजे for the banking financial awareness MCQs के साथ। Thank you so much guys, अपना ख्याल करिए, रखिए, खूब अच्छे से पढ़ाई करिए। एग्जाम के पहले आपकी प्रिपरेशन पूरी होनी चाहिए, वरना जल्दीबाजी में आप नहीं कर पाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके फीडबैक दीजिएगा, और अगर आपको हमारा वीडियो शेयर करना है आप कर सकते हैं अपने दोस्तों यारों सखी सहेलियों के साथ, तो आप शेयर भी कर सकते हैं। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much.